Subscribe करें हमारे चैनल genron tech को और बेल आइकन को दबाइए ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप सबसे पहले देख पाए।
सो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है suniel malviya और आप देख रहे हैं genron tech. सो, आज का जो वीडियो है वो ये है कि किस तरह से आप backup ले सकते हैं अपने पेन ड्राइव में। सो, यहाँ पर ऐसा है कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई स्पेसिफिक वीडियो है या कोई ऐसी वीडियो है जिसका आप backup निकालना चाहते हैं हार्ड डिस्क के अंदर या आपके पेन ड्राइव के अंदर, तो वो किस तरह से करेंगे वो आज मैं आपको इस लेक्चर में बताऊंगा। सो गाइस, अगर अब तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो जरूर Subscribe करें, because ऐसे बहुत सारे खूबसूरत से खूबसूरत और अनगिनत वीडियोस रिलेटेड टू टेक्नोलॉजी हम आपके लिए बनाते हैं इस चैनल पर। सो, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe करें और हमारे जो चैनल है उसको देखते रहे। सो, यहाँ पर हम आज सीख रहे हैं कि किस तरह से आप backup ले सकते हैं पेन ड्राइव के अंदर। सो, यही चीज आज मैं आपको बता रहा हूं। सो, मैंने अपना पेन ड्राइव dvr में इंसर्ट कर दिया है। सो, अब आपको क्या करना है backup निकालने के लिए वो मैं आपको बताऊंगा। सो, आपको सबसे पहले तो अपने dvr पर करना है राइट क्लिक और फिर आप चले जाए मेन मेन्यू के अंदर। सो, यहां पर हम जाएंगे backup ऑप्शन। इसके पहले मैंने वीडियो बनाई है सर्च के ऊपर, यानी कि अगर आप अपनी रिकॉर्डिंग देखना चाहते हैं किसी स्पेसिफिक डेट की तो वो आप सर्च के थ्रू कर सकते हैं। तो कैसे ये होता है ये आप चाहे तो मेरा वीडियो देख लीजिए, या मैं आई टैब में वीडियो का लिंक दे देता हूं, आप चाहे तो देख सकते हैं। सो आइए सीखते हैं कि किस तरह से पेन ड्राइव के अंदर आप backup निकाल सकते हैं। सो आपको क्लिक करना है backup. Backup निकालने के लिए या backup बटन दबाने से पहले आप अपनी पेन ड्राइव जरूर इंसर्ट कर ले dvr के अंदर। सो ये मैंने क्लिक कर लिया। सो यहां पर आप देख पाएंगे हमारे पास कुछ ऑप्शंस है, जहां पे सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है हमारा USB डिस्क का, यानी कि यहाँ पे हमने USB डिस्क इंसर्ट की है। सो ये आप देख पाएंगे, देख सकते हैं। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है start time and end time. यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग किस डेट से या किस समय से कब तक की चाहिए वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास 3/12 है। सो मैं यहाँ पे चेंज करके 02 कर देता हूँ because मुझे 2 तारीख की रिकॉर्डिंग चाहिए। सो 2 तारीख दिसंबर 2017, यहाँ पे हम करेंगे 15, तो मुझे 3 बजे से रिकॉर्डिंग चाहिए और कब तक, तो ये हम करेंगे 2 तारीख सेम दिसंबर, और हम यहाँ पे लेंगे 5 मिनट की रिकॉर्डिंग because जैसे मैंने बताया हम ये लेक्चर ट्रेनिंग पर्पस के लिए कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं रिकॉर्डिंग जो है वो थोड़ी सी निकाल के दिखाऊंगा, यानी कि थोड़ा छोटा मोटा backup निकाल के दिखाऊंगा। सो यहाँ पे 0.5।
सो ये मैं जीरो जीरो कर देता हूँ। सो यहाँ पे आप देख पाएंगे मेरी जो रिकॉर्डिंग है वो मुझे चाहिए दो तारीख बारह तीन बजे से लेके दो तारीख बारह तीन बजकर पांच मिनट। अब यहाँ पे ऑप्शन है कि हमें किस कैमरे से चाहिए, यानी कि मेरे पास जो dvr इस वक्त लगा हुआ है वो है एक फोर चैनल dvr. सो मुझे रिकॉर्डिंग चाहिए कैमरा नंबर फोर से। सो ये मैंने भी सेट कर दिया। और उसके बाद हम यहाँ पे देख पाएंगे मेरे पास दो फॉर्मेट्स है, एक है डीएवी फॉर्मेट और एक है एएसएफ फॉर्मेट। सो यहाँ पे दोस्तों याद रखें कि जब भी आप backup निकाले तो एएसएफ फॉर्मेट में ही निकाले, because ASF format जो है ये आपको Support करेगा मल्टीपल प्लेयर्स के ऊपर, यानी कि जो वीडियो जो निकलेगा, जो वीडियो का जो backup निकलेगा, और अगर आप वो एएसएफ फॉर्मेट रखें तो अनगिनत जो प्लेयर्स होते हैं, जैसे वीएलसी प्लेयर हो गया या विंडो मीडिया प्लेयर हो गया या गोम प्लेयर हो गया, इन सारे प्लेयर्स पे वो आप जो आपकी जो वीडियो है या आपका जो backup है वो आप प्ले कर पाएंगे। सो एएसएफ ले। अगर आप डीएवी फॉर्मेट लेते हैं तो सीपी प्लस का ही एक सॉफ्टवेयर आता है जो आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको दे देता हूं डिस्क्रिप्शन में। तो अगर आप डीएवी फॉर्मेट लेते हैं तो जो रिकॉर्डिंग है वो उसी प्लेयर के अंदर ही चलेगी। विंडो मीडिया प्लेयर या वीएलसी पर ये प्लेयर्स, इन सारे प्लेयर्स पर रिकॉर्डिंग आपकी नहीं Support करेगी जो डीएवी है। सो रिकॉर्डिंग करते वक्त एएसएफ फॉर्मेट ही लें और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे backup ऑप्शन पे। सो वेरी इजी, सिर्फ आपको करना है backup. सो आप देख पाएंगे वेरी इजी, आपने यूएसबी लगा दिया, कौन सा डिस्क है, आपने start time, end time with date select कर दिया, एएसएफ फॉर्मेट और कैमरा नंबर सेलेक्ट कर दिया। अब हम करेंगे backup. No file selected, search करेंगे सबसे पहले। सो आप देख पाएंगे मेरी एक फाइल मुझे मिल गई है यहाँ पे। आप देख पाएंगे start time, end time. So यहाँ पे आप क्लिक करेंगे backup ऑप्शन पे, ये हमने क्लिक कर लिया backup. अब आप देख सकते हैं लगभग दो मिनट लगेंगे backup निकलने के लिए। सो यहाँ पे कुछ चीजें मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे लेक्चर्स हैं हमने बनाए हैं dvr के ऊपर, dvr की सेटिंग्स, किस तरह से dvr को सेटअप करते हैं, किस तरह से आप घर बैठकर ही एक टोटल सीसीटीवी सर्वेलेंस कैमरा का सेटअप लगा सकते हैं अपने ऑफिस में, अपने घर पर। इसके ऊपर बहुत सारे अनगिनत लेक्चर्स हमने इस चैनल पर डाले हैं। इसके अलावा भी आप टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो देख पाएंगे हमारे चैनल पर। सो अगर आप तक तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो अभी के अभी हमारे चैनल को Subscribe करें, ताकि कोई भी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन या कोई भी लेटेस्ट वीडियो जब हम अपलोड करें आपके लिए तो उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। सो दोस्तों ये हम निकाल रहे थे backup. इससे पहले हमने वीडियो बनाया कि किस तरह से आप रिकॉर्डिंग सर्च कर सकते हैं। सो अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिए। और guys do subscribe our channel and do like our videos also. अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो हमारा backup लगभग कंप्लीट होने आया है। सो ये चार सेकेंड, तीन, दो, एक, सो आप देख सकते हैं हमारा backup जो है वो तैयार है इस वक्त। सो बेहद इजी, बेहद आसान। सो आप देख सकते हैं हमारा जो backup है वो तैयार है। सो मैं आप ये आपको ये backup प्ले करके दिखाता हूं कि ये कैसे होगा। ओके करें। सो backup आपका रेडी है। सो आइए चेक करते हैं कि backup हुआ है कि नहीं।
सो ये आ गए हैं हम हमारे डेस्कटॉप पर। सो मैं मेरा पेन ड्राइव अटैच करता हूँ मेरे डेस्कटॉप पर। सो ये पेन ड्राइव लगा दिया, ये डिटेक्ट हो चुका है, सुनील लिख कर आ गया। आइए माय कंप्यूटर में चले, दिस कंप्यूटर, और ये रहा मेरा पेन ड्राइव जो है लगभग टू जी बी का। अंदर चलते हैं। सो ये देखिए गाइज, ये रही हमारी फाइल जिसका backup हमने dvr से निकाला। ये पाँच मिनट की फाइल है। आ, इसका जो एक्सटेंशन है वो ए एस एफ फॉर्मेट है जो हमने निकाला है, और इसे डबल क्लिक करेंगे। सो ये हमारी फाइल खुल गई। सो ये आप देख सकते हैं हमारी फाइल जो है वो बहुत ही क्लियर है। हमने जो डाउनलोड किया था backup वो है सेवन ट्वेंटी पी का, यानी कि हाफ एच डी, इसलिए हमारा जो backup आया है वो बहुत ही क्लियर है। तो देख सकते हैं गाइज वीडियो बहुत क्लियर है। इस तरह से आप अपने पेन ड्राइव में backup ले सकते हैं जितने समय का चाहिए उतने समय का। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही। Subscribe ज़रूर करें हमारे चैनल को, लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। देखते रहे genron tech, और भी हमारे वीडियोज़ हैं, सारे वीडियोज़ देखें और सीखते रहे।
2000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने की खुशी में हमने रखा है एक कॉन्टेस्ट। कॉन्टेस्ट के मुताबिक किन्हीं पांच सब्सक्राइबर्स को मिलेंगे ये पांच गिफ्ट, किन्हीं दो सब्सक्राइबर्स को मिलेंगे जियो के एक एक फोन, किन्हीं दो सब्सक्राइबर्स को मिलेंगे हजार हजार रुपए के अमेजॉन के वाउचर्स और किन्हीं दस सब्सक्राइबर्स को मिलेंगे सौ सौ रुपए के रिचार्ज। कॉन्टेस्ट में पार्ट लेने के लिए आपको इस चैनल को करना है Subscribe, वीडियो को लाइक करना है, दिल चाहे कमेंट करे और Share करना जरूरी नहीं है। रिजल्ट डिक्लेयर होंगे 10,000 सब्सक्राइबर्स क्रॉस होने के बाद।